नमस्कार, मैं Rupnarayan Sharma, resonance PCCP division, और हम आज चलते हैं क्लास टेंथ, और क्लास टेंथ का हमने लिया है अपठित गद्यांश। बच्चों, हमारा CBSE बोर्ड का जो पहला प्रश्न होता है वह अपठित से ही शुरू होता है। अब अपठित बोध का अपठित गद्यांश उससे शुरू क्यों करते हैं? उसका कारण ये होता है कि परीक्षा में पहला प्रश्न वह होता है जो बच्चों ने उनके जीवन में कभी नहीं पढ़ा। यदि बच्चे उस प्रश्न को हल कर देते हैं तो जो कॉपी चेकिंग करने वाले हैं वो यूँ समझते हैं कि बच्चे ने जब पढ़ा हुआ नहीं था उसको हल कर दिया तो बाकी पेपर तो उसके द्वारा पढ़ा हुआ है, उसने आसानी से हल कर दिया हुआ। यानी यह जो कॉपी चेकर है उनकी सकारात्मक सोच को लेकर के जाता है। अब सबसे बड़ी समस्या यह है कि हम इसको हल कैसे करें, अपठित क्या होता है, इसके कौन-कौन से नियम होते हैं, गलत होने की संभावनाएं कैसे ज़्यादा होती है। तो आज आज हमारा विषय है एक दूसरी बात, सबसे ज़्यादा नंबर का भी अपठित गद्यांश ही होता है। आपसे परीक्षा में चार अपठित गद्यांश पूछे जाने हैं, जिसमें से आपको दो अपठित गद्यांश हल करने हैं। तो इसको हल करने की क्या विधि है, देखते हैं हम। नंबर एक है कि अपठित गद्यांश का अर्थ एवं परिभाषा लेते हैं साहब। अपठित से तात्पर्य क्या है? अपठित से तात्पर्य वह है जो पहले न पढ़ा गया हो, उसको क्या कहेंगे हम? अपठित कहेंगे। अपठित सामग्री से अर्थ ग्रहण करने योग्य योग्यता होने पर विशेष महत्व इस सामग्री के विद्यार्थी पूर्वानुमान नहीं होता। यानी इसका मतलब यह है कि अपठित गद्यांश को जब आप हल करोगे तो आपको पहले ज़िंदगी में आपने पहले कभी भी हल नहीं किया, आपके लिए एकदम तरोताज़ा नई चीज़ रहेगी, नई सामग्री रहेगी। तो आपके अंदर इतना टैलेंट होना चाहिए कि आप नहीं पढ़ा है उसको भी आप आसानी से हल करते हैं। तो चलें, क्या-क्या ज़रूरत पड़ती है इसमें? तो अपठित गद्यांश को उत्तर लिखते समय या हल करते समय उसके नियम क्या है, कैसे हल किया जाता है। तो पहला नियम देखो आप कि अपठित सामग्री का गंभीरता से अध्ययन करना चाहिए। पहले तो क्या है कि आपको गंभीरता से अब इसको गंभीरता से कैसे हल करोगे? देखो, इसका नियम है कि अपठित गद्यांश को कम से भी कम कितनी बार, कम से भी कम दो बार पढ़ना आवश्यक है। कितनी बार पढ़ोगे? दो बार पढ़ना आवश्यक है। अब कि साहब पहले बार कैसे पढ़े, दूसरी बार क्या कैसे पढ़े? देखो, आपके हाथ में पेन या पेंसिल रहेगी। पहले तो आपको सामान्य जैसे बुक पढ़नी है, समझना कुछ नहीं है। पहले राउंड में तो आपको क्या करना है कि सामान्य गद्यांश को पढ़ना है और हाथ में पेन या पेंसिल लेनी है। जहाँ पर भी कठिन शब्दार्थ आए उन कठिन शब्दार्थों को आपको क्या करना है, उन पे रेखांकित करना है, अंडरलाइन करनी है, ताकि इससे ये पता चले कि इसका अर्थ क्या हो सकता है। बिल्कुल सही है। तो दो बार पढ़ें, एक बार तो सामान्य पढ़ें और दूसरी बार क्या करें, दूसरी बार जब आप पढ़ें तो अर्थ ग्रहण करते हुए पढ़ें। अब आपके सामने सबसे बड़ी दुविधा क्या रहेगी कि सर अर्थ ग्रहण तो हो रहा था लेकिन बीच-बीच में कठिन शब्द भी आ रहे थे, उसका अर्थ हमें नहीं आता था। जहां पर भी आपको अर्थ नहीं आता, आप पूरे वाक्य को पढ़ कर के ये अनुमान लगाएंगे कि इसका अर्थ क्या हो सकता है। आपके मन में क्या होगा, क्या हो सकता है भाई, शब्द का क्या अर्थ हो सकता है, ये आपको अनुमान लगाना है। यदि आपने अनुमान लगा लिया तो इसमें 90% सही होने का अनुमान होता है और 10% गलत होने का अनुमान होता है। अब इसमें ये देखना होता है कि आप जब, अ, ये अनुमान करते हैं तो, अ, सही होने के चांस ज़्यादा होते हैं और बच्चे उसको आसानी से समझ लेते हैं। ये बात समझ में आ गई आपको? आगे चलो। फिर अपठित गद्यांश के अवतरण के मूल भाव को समझना चाहिए। पहली बार आप जब इसको पढ़ लो तो आपको ये समझ में आएगा कि ये टॉपिक जैसे शिक्षा से जुड़ा हुआ है या सभ्यता से जुड़ा हुआ है या भारत माता से जुड़ा हुआ है, यानी वो शीर्षक समझ में आएगा। लेकिन आप उसको दोबारा पढ़ोगे तो आपको पूरी चीज़ स्पष्ट हो जाएगी। फिर आपको क्या करना है, तीसरे राउंड में देखो आप, संबंधित प्रश्नों का भाव समझकर उत्तर खोजने, खोजने चाहिए। यानी कि दो बार आपने वो पढ़ा, फिर प्रश्नों को पढ़ा। अब प्रश्नों को पढ़ करके उसमें देखना है कि प्रश्न नंबर एक उसका उत्तर इसमें से बहु वैकल्पिक उत्तर है तो कौन सा उत्तर सबसे ज़्यादा सटीक है। जब आप सटीक उत्तर पे पहुंच जाओ तो उसको आप टिक कर दीजिए। फिर आगे, प्रश्नों के उत्तर गद्यांश के बाहर नहीं होने चाहिए। ऐसा नहीं कि आपके ऑप्शन में गद्यांश के बाहर भी हो और आप उसी को टिक कर रहे हो, नहीं। पहले आप उसका मिलान कर लो कि इस प्रश्न का उत्तर इस गद्यांश में फोर्थ लाइन में, थर्ड लाइन में, फिफ्थ लाइन में कहाँ पर है, ताकि ये कंफर्म हो जाए कि मैंने जो उत्तर दिया है, जो मैंने टिक किया है, बिल्कुल वह सही किया है। अगला है कि आपके उत्तर सहज सटीक होने चाहिए, बिल्कुल होने चाहिए। कभी-कभी मिलते-जुलते दो विकल्प भी होते हैं। अब आपको उसमें देखना है कि इसका सबसे सही विकल्प कौन सा है। फिर शीर्षक, शीर्षक का चुनाव कैसे करते हैं? जैसे नेताओं का चुनाव करते हैं, नेताओं का चुनाव कैसे करते हैं? इलेक्शन आते हैं और इलेक्शन में 20 सदस्य खड़े हुए, अब 20 सदस्य खड़े हुए तो उसमें से फिर चुनाव आते जाएंगे, आते जाएंगे, आते जाएंगे और फिर हमें क्या करना पड़ता है, इसमें सबसे अच्छा कौन सा है, सबसे अच्छा कौन सा, सबसे ईमानदार कौन सा है, फिर हम उसी का चुनाव कर देते हैं। उसी तरह गद्यांश का चुनाव कैसे करते हैं कि गद्यांश को हमने दो तीन बार पढ़ा और पढ़ करके समझा भी सही, तो हमारे दिमाग में ये प्रश्न आया कि इसका शीर्षक क्या हो सकता है। भाई इसमें क्या होना चाहिए, शीर्षक क्या हो सकता है। तो आपके दिमाग में जैसे मान लीजिए दस आए, टेन आए, एक से लेकर टेन, उसको लिख लो। लिखा आपने, लिखने के बाद इसमें देखो कि दस में से सबसे अच्छा कौन सा है, एक चुनाव करना है, जो चुनाव करोगे वही आपका आंसर होगा। ये बात समझ में आ गई या नहीं आई आपको? बिल्कुल समझ में आ गई। तो इससे संबंधित, इससे संबंधित हम कुछ उदाहरण देखते हैं जो हमारी डीपीपी में हमने दिए हुए हैं। चलें हम हल करते हैं गद्या अपठित गद्यांश नंबर एक। देखिए साहब, पहला है निम्नलिखित अपठित, अपठित यानी जो हमने हमारे जीवन में कभी भी नहीं पढ़ा है, गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कैसे देंगे साहब, देखो आप, पहले तो पहले राउंड में कितनी बार पढ़ना है हमें? दो बार पढ़ना है। पहले क्या करना है? कलम हाथ में है, पेन हाथ में है। पहले, पहली बार पहली बार क्या करना है? इसको सामान्य रूप से पहली बार सामान्य रूप से पढ़ना है, समझना नहीं है। फिर दूसरे बार में हम समझ लेंगे। देखो आप, हिंदी साहित्य के क्षेत्र में मुंशी प्रेमचंद उपन्यास सम्राट के नाम से प्रसिद्ध हैं। अपने जीवन की अंतिम यात्रा उन्होंने मात्र छप्पन वर्ष की आयु में ही पूर्ण कर ली थी। तथापि उनकी एक एक रचना उन्हें युगों युगों तक जीवित रखने में सक्षम है। जिसे हमें नहीं आता साहब, सक्षम तो रेखांकित कर लेंगे। गोदान के संदर्भ में, गोदान भी नहीं आता है। अरे गोदान के संदर्भ में तो यहाँ तक कहा गया है, क्या कहा गया है कि यदि प्रेमचंद के सारे ग्रंथों को जला दिया जाए और मात्र गोदान को बचा कर रख लिया जाए, वही उन्हें हमेशा हमेशा के लिए जीवित रखने को पर्याप्त है। प्रेमचंद का जीवन भले ही अभाव में बीता हो, कुछ बच्चों को ये अभाव भी नहीं आता है, अभाव में बीता हो किंतु वे धन को गलत ढंग से उपार्जन नहीं आता है करने से निर्धन रहना श्रेयस्कर समझते थे। एक बार धन कमाने की इच्छा से वे मुंबई भी गए, किंतु वहाँ का रंग ढंग उन्हें श्रेष्ठ साहित्यकार के प्रति के प्रति प्रतिकूल ही लगा। प्रेमचंद ने अपने उपन्यास एवं कहानियों में किसान की दयनीय हालत, अरे उपेक्षित वर्ग नहीं आता है, नहीं आता है तो नहीं आता, क्या करोगे, कुछ भी नहीं करोगे। समस्याओं, बेमेल विवाह की समस्याओं को उजागर करने करके समाधान भी प्रस्तुत किए हैं। अंग्रेजी शासनकाल में उनकी रचनाओं में अस्त्र का कार्य किया है, जिससे अंग्रेजों की नींद तक उड़ गई थी। आदर्श एवं आदर्श एवं सुंदर समन्वय शायद ही कहीं मिलेगा जितना प्रेमचंद के उपन्यासों में मिलता है। अब हमने इसको समझ भी लिया और पढ़ भी लिया।
इसका मतलब पहली बार पढ़ लिया और पहली बार ही पढ़ करके मेरे को ये अंदाज़ा लगा कि इस गद्यांश में प्रेमचंद जी के उपलब्धियों के बारे में, उनके साहित्य के बारे में लिखा है, इसके अलावा कुछ नहीं लिखा। यानी क्या लिखा है कि प्रेमचंद जी की उपलब्धि का राज क्या है। अब देखें भाई, हिंदी साहित्य के क्षेत्र में मुंशी प्रेमचंद उपन्यास सम्राट, इसका मतलब है कि सम्राटों, उपन्यासों के सम्राट, नोबल के सम्राट कौन है? प्रेमचंद जी। इसका मतलब क्यों बने होंगे? क्योंकि उन्होंने सबसे भारत में सबसे सर्वश्रेष्ठ और सबसे ज़्यादा उपन्यास लिखे होंगे, जो समाज के लिए उपयोगी रहे होंगे और आज दिन तक भी उनके उपन्यासों को पढ़ते होंगे, इसलिए उनको क्या उपाधि दी गई है? उपन्यास सम्राट की उपाधि दी है। अरे अपने जीवन काल की यात्रा, अंतिम यात्रा में, इसका मतलब है अपने जीवन काल की अंतिम यात्रा का मतलब हमने यहाँ पर लिया कि उन्होंने जहाँ तक जीवन रहा एकमात्र कितने वर्ष की? छप्पन वर्ष की आयु पूर्ण की। कितने वर्ष, कितने वर्ष तक जीवित रहे? छप्पन वर्ष तक आयु रही पूर्ण की। तथापि उसके बाद उसकी एक एक रचना उन्हें युगों युगों तक जीव, जीवित रखने में सक्षम। इसका मतलब जो भी लिखा, प्रेमचंद जी को क्या मानते हो आप? कई उपन्यास, 300 कहानियां लिखी और उसमें से एक एक कहानी, एक एक उपन्यास इतना शानदार जानदार है कि उनको पुनः जीवित कर देता है। अब जिसमें से गोदान क्या है? गोदान प्रेमचंद जी का सर्वश्रेष्ठ उपन्यास रहा है। के संदर्भ में तो यहाँ तक कहा गया है क्या कि यदि प्रेमचंद के सारे ग्रंथों को जला दिया जाए, भाई सारे ग्रंथों को जला दो, कहानियों को, उपन्यास को, सब कुछ को जला दो और मात्र गोदान को रख लो, गोदान यानी गोदान उपन्यास को रख, बचा करके रख लिया जाए, वही उन्हें हमेशा हमेशा के लिए क्या कर देगा? जीवित करने के लिए पर्याप्त है, यानी उनको जीवित बना रख सकता है। प्रेमचंद का जीवन भले ही अभाव में यानी गरीबी में, बेबसी में, बेरोजगारी में बीता हो, किंतु वे धन को गलत ढंग से उपार्जित करने, यानी क्या उनकी उनकी सोच क्या थी कि पैसा वही सही है जो ईमानदारी से मेहनत का पैसा हो, गलत तरीके से कमाया हुआ पैसा बिल्कुल किसी भी काम का नहीं है। श्रेयस्कर समझते थे। एक बार धन कमाने की इच्छा से वे मुंबई भी गए, किंतु वहाँ का रंग ढंग उन्हें श्रेष्ठ साहित्यकार के प्रतिकूल ही लगा, यानी उन, उनको अच्छा नहीं लगा। क्यों? क्योंकि वहाँ तो दिखावटी संस्कृति है। अरे जिसके पास पैसा है वही भोगता है, जो गरीब है उनके लिए तो कुछ व्यवस्था वहाँ पर नहीं है, तो उनको ये सब अच्छा नहीं लगा। प्रेमचंद जी ने अपने उपन्यास और कहानी में किसानों की दयनीय हालत, उपेक्षित वर्ग की समस्या, उपेक्षित वर्ग की समस्या वह है कि एक तो निम्न वर्ग है, एक गरीबी है, तो उनको, उनके सामने उनके जीवन में कौन-कौन सी समस्याएं हैं, कौन-कौन सी समस्याएं होती है, किस तरह समाज उनको प्रताड़ित करता है, उन्होंने अपने साहित्य का यह विषय बनाया। बेमेल विवाह, साठ साल का बुढ़ा और बीस साल की लड़की से विवाह कर रहा है, क्यों? पैसे के बल पर कर रहा है, तो उसका भी उन्होंने पर्दाफाश किया है, उजागर करके समाधान भी प्रस्तुत किया कि इसका समाधान कैसे हो सकता है। अंग्रेजी शासनकाल में अरे उनकी रचनाएं क्या अस्त्र का कार्य किया, जिससे अंग्रेजों की क्या नींद तक उड़ गई। आदर्श एवं यथार्थ का इतना सुंदर समन्वय शायद कहीं मिलेगा जितना कि प्रेमचंद के उपन्यासों में मिलता है। ये बात हमने पढ़ी और हमने समझी भी सही। अब आगे चलो, अब इसके देखो प्रश्न नंबर एक चलते हैं साहब कि हमें आता ही नहीं आता। प्रश्न नंबर एक है कि उपयुक्त गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक कौन सा है साहब। देखो, उपन्यास सम्राट प्रेमचंद, अंग्रेजी शासन, अभाव भरा जीवन और नींद। अब ये चारों ही ऑप्शन, चारों ही शब्द किसमें आए हुए हैं? गद्यांश में आए हुए हैं। लेकिन मैंने आपको क्या कहा कि नेताओं का चुनाव कैसे करते हैं, खड़े तो कितने होते हैं? दस, फिर वोट किसको मिलता है? एक को। इसी तरह आपको भी एक ऑप्शन टिक करने का अधिकार दिया गया है। अब आपको कैसे इस अधिकार को लेना है, कैसे क्या करना है, देखो आप इनमें सबसे ज़्यादा सही कौन सा है, तो हम इसमें माने सबसे ज़्यादा सही है उपन्यास सम्राट प्रेमचंद, सबसे ज़्यादा सही है। प्रश्न नंबर दो लिया है, प्रेमचंद ने अपने जीवन की कितनी आयु पूरी की, तो छप्पन वर्ष पूरी की, बिल्कुल टिक किया हमने। अगला है तीन, प्रेमचंद के उपन्यासों की विशेषता क्या है साहब? भाई उनके उपन्यासों की विशेषता समस्या के साथ समाधान भी प्रस्तुत करना है, बिल्कुल है। किसान वर्ग को उपन्यास का केंद्र बिंदु बनाना बिल्कुल है। श्रेष्ठ साहित्य की श्रेणी में गिना जाना बिल्कुल है। तो जब तीनों है तो हम कौन सा लगाएंगे? उपयुक्त तीनों हम ऑप्शन में लिखेंगे। फिर फोर्थ में क्या है कि मुंबई जाकर वापस लौटना प्रेमचंद की किस विशेषता की ओर संकेत करता है? बिल्कुल है साहब, धन उपार्जन की लालसा को, धन उपार्जन की लालसा को। दूसरा, जीवन मूल्यों को ताक पर रखकर धन कमाने से अच्छा निर्धन रहने की प्रवृत्ति, दोनों और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो कौन सी, किस विशेषता की ओर? जीवन मूल्यों को ताक पे रखकर धन कमाने की से अच्छा है कि निर्धन ही रहा जाए। तो यहाँ तक ये भी ठीक है। अब अगला इसमें देखो, फिफ्थ देखें आप, प्रेमचंद का सर्वश्रेष्ठ कोटि का उपन्यास कौन सा है? अभी पढ़ा हमने गोदान, कि सारे उपन्यासों को जला दिया जाए, गोदान को रख लिया जाए, तब भी गोदान के माध्यम से उनको प्रसिद्धि पूरे विश्व में प्रसिद्धि मिल सकती है। ये बात समझ में आ गई क्या आपको? समझ में आ गई? ठीक है ना, यहाँ तक ठीक है। अब गद्यांश नंबर दो को देखें। अब गद्यांश नंबर दो के माध्यम से कि ये हमें आता ही नहीं आता, जैसे पहला तो हल कर लिया साहब, कि पहला तो से मैंने कर दिया, अब दूसरा वाला देखो आप। निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए साहब। फिर आपकी हैबिट ऐसी हो जाएगी, यदि आपने 20-30 हल कर लिए ना तो आपको दो बार पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक बार में आप उसको हल कर लोगे। देखो कैसे कि भारतवर्ष सदा कानून को धर्म के रूप में देखता आ रहा है, बिल्कुल है। आज एकाएक कानून और धर्म में अंतर कर दिया गया है। धर्म को धोखा नहीं दिया जा सकता। किसको दिया जा सकता है? कानून को धोखा दिया जा सकता है। यही कारण है कि लोग धर्म भीरु है। धर्म भीरु शब्द हमें नहीं आता है साहब, और आएगा भी नहीं, डिक्शनरी खोलोगे तब भी नहीं आएगा। तो उसका ऑप्शन क्या है ढूंढेंगे अभी। वे कानून की त्रुटियों, त्रुटियों यानी गलतियों से लाभ उठाने में संकोच नहीं करते। यानी इसका मतलब क्या है कि जो धर्म से डरने वाले लोग हैं उनको कानून की कोई परवाह नहीं है। कानून की तो वह गलतियों का लाभ उठा लेते हैं। इस बात के पर्याप्त प्रमाण खोजे जा सकते हैं। कैसे कि आज कोई अपराध करता है तो झूठ को सच में और सच को झूठ में तो बदल सकता है, लेकिन किसी ने चोरी कर ली, वो न्यायालय में गया, उसने क्या किया, झूठ झूठ को सच में बदल दिया और उसने कह दिया मैंने चोरी नहीं की। लेकिन यदि उसको मंदिर पे ले जाया जाए और मंदिर पे या मस्जिद के द्वार खुलवाए जाए तो वह अक्सर कह देता है कि हाँ मैंने ही चोरी की। क्यों? क्योंकि वह कानून से नहीं डरता है, वो किससे डरता है? धर्म से डरता है। आगे चलो कि समाज के ऊपरी वर्ग में चाहे जो भी रहा हो, भीतर भीतर भारतवर्ष अब भी यह अनुभव कर रहा है कि धर्म कानून से बड़ी चीज है। अब भी सेवा, ईमानदारी, सच्चाई, आध्यात्मिकता के मूल्य बने हुए हैं। वे दब अवश्य गए हैं लेकिन नष्ट नहीं हुए हैं। आज भी मनुष्य से प्रेम करता है, महिलाओं का सम्मान करता है, झूठ और चोरी को गलत समझता है, दूसरों को पीड़ा पहुंचाने को पाप समझता है। हर आदमी अपने व्यक्तिगत जीवन में इस बात का अनुभव भी करता है। ये बात समझ में आ गई आपको? अब इसके प्रश्न देखते हैं साहब। प्रश्न कितने हैं? पांच। देखो आप, प्रश्न नंबर एक क्या है? उचित शीर्षक लिखिए। शीर्षक का चुनाव मैंने जैसे आपको बताया कि कैसे करते हैं अपन, दस चुनाव हुए या कैंडिडेट्स खड़े हुए, एक को लेते हैं, तो इसमें कितने हैं? चार। तो क्या लेंगे हम? उचित शीर्षक क्या है? कानून और धर्म, धर्म की आवश्यकता, आदर्शों का महत्व, भारतवर्ष। तो हमने उचित शीर्षक क्या लिया? कानून और धर्म लिया हमने। प्रश्न नंबर दो क्या है कि धर्म भीरु लोग कानून के साथ कैसा व्यवहार करते हैं? कैसा व्यवहार करते हैं? वे कानून से डरते हैं, कानून को धर्म समझते हैं, कानून का सम्मान करते हैं, कानून को धोखा देने में संकोच नहीं करते। बिल्कुल डायरेक्ट है। अब यहाँ पे लिया हमने आध्यात्मिकता। भाई आध्यात्मिकता ये क्या है? इसमें से प्रश्न क्या है कि उपसर्ग अलग करो, प्रत्यय अलग करो, हाँ, और मूल शब्द अलग करो। इसमें तो आसान है, लेकिन आध्यात्मिकता का हम अधि उपसर्ग बनेगा नहीं बनेगा? अधि आत्म प्लस एक प्लस ता। कभी कभी आपसे पूछ लिया जाता है कि इसमें उपसर्ग, मूल शब्द और प्रत्यय को अलग अलग कीजिए, तो आपको कैसे करना है? अधि तो क्या है? उपसर्ग है। आत्म क्या है? मूल शब्द है। और एक और ता क्या है? ये है प्रत्यय। तो यहाँ पर कौन सा आएगा? एक और ता प्रत्यय आएगा। आगे चलो, प्रश्न नंबर चार क्या है कि धर्म भीरु का अर्थ है धार्मिक और डरपोक, धर्म से डरने वाला, धर्म का पालन करने वाला, धर्म के उल्लंघन, तो इसमें आएगा धर्म से डरने वाला, उसको क्या कहेंगे? धर्म भीरु कहेंगे। प्रश्न नंबर पांच क्या है कि दूसरों की भलाई करने के लिए एक शब्द क्या है साहब? पर पीड़ा। पर यानी दूसरों की पीड़ा यानी दुख को हरने वाला, तो दूसरों के दुख को हरने वाला कौन होता है? पर पीड़ा। पर उपकार, पर पर यानी दूसरा, उपकार यानी भलाई करने वाला। परोपकार, भाई ये पर उपकार अलग अलग दिया है तो इसलिए गलत है। पर पीड़ा दुख वाला है, गलत है। पर अपकार, दूसरों की बुरा बुरा करने वाला पर अपकार। और परोपकार, इसका संधि विच्छेद क्या रहेगा? पर प्लस उपकार। अब इसका संधि विच्छेद हो गया पर प्लस उपकार, लेकिन कौन सी संधि हुई? कभी कभी आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि इसमें बताओ संधि कौन सी है, तो इसमें कौन सी संधि है? गुण संधि। और गुण संधि का नियम क्या है आपको पता है क्या? कि अ आ के बाद क्या हो, ई ई हो तो ए हो जाता है, और अ आ के बाद उ और उ हो तो ओ हो जाता है। यहाँ पर पर प्लस उ, अ प्लस उ है तो यहाँ पर ओ हो गया। और कौन सी संधि के अकॉर्डिंग हुआ? तो कौन सी संधि? गुण संधि के अकॉर्डिंग ये होता है। ये बात समझ में आ गई। तो हमने इस गद्यांश के कितने आ, कितने अभ्यास प्रश्न हल किए? दो अभ्यास प्रश्न हल किए। तो आपको ये थोड़ा-थोड़ा समझ में आ रहा होगा और फिर बाकी आ, बाकी भी हम हल करेंगे। तब तक के लिए नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.